Hello प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? आई होप कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम कक्षा एक के विषय हिंदी की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि EDMC के द्वारा दी गई है। बच्चों, आपकी ये वर्कशीट वीक नंबर थ्री के लिए है, जिसका टॉपिक है पार्ट तीन, आम की टोकरी। तो बच्चों, वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो बच्चों, शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन है, कविता को पढ़ें। बच्चों, यहाँ पर कविता है आम की टोकरी, छः साल की छोकरी भरकर लाई टोकरी, टोकरी में आम है नहीं बताती दाम है। इट मीन्स पैसे नहीं बताती है। दिखा दिखा कर टोकरी हमें बुलाती छोकरी, हमको देती आम है नहीं बुलाती नाम है। नाम नहीं अब पूछना, हमें आम है चूसना। अब है बच्चों क्वेश्चन, कविता में से तुकबंदी वाले शब्द छांट कर लिखो। तो बच्चों, कविता में तुकबंदी वाले शब्द हैं जैसे कि छोकरी, टोकरी, आम, दाम, पूछना, चूसना, आम, नाम। अब बच्चों क्वेश्चन है, कविता में छोकरी छः साल की है, आप कितने साल के हैं? तो बच्चों आप सभी कितने कितने साल के हैं, सभी यहाँ पर अपनी उम्र लिखेंगे, जैसे कि पाँच साल के। अब बच्चों क्वेश्चन है, कविता में टोकरी में आम है, इस टोकरी में अपने मनपसंद फल बनाएं और रंग भरें। तो बच्चों इस टोकरी में सभी अपने मनपसंद फल बनाएंगे और सुंदर सुंदर उसमें रंग भरेंगे। अब है बच्चों क्वेश्चन नंबर फोर, आ की मात्रा वाले शब्द बनाओ और लिखो। तो बच्चों जैसे यहाँ पर है कै प्लस आ प्लस मैं, तो मिलाकर क्या हुआ काम। ने प्लस आ प्लस मैं नाम, से प्लस आ प्लस मैं साम, है प्लस आ प्लस थे हाथ, के प्लस आ प्लस ने कान, ने प्लस आ प्लस के नाक, रे प्लस आ प्लस ते रात, दे प्लस आ प्लस ने दान। अब है बच्चों क्वेश्चन नंबर फाइव, आम से बहुत सी खाने की चीज़ें बनती हैं, आम से बनने वाली चार चीज़ों के नाम लिखो। तो आम से बच्चों क्या क्या बनता है? आम का अचार बनता है, आम पन्ना बनता है, आम पापड़ बनता है और आम की चटनी जिसे खटाई कहते हैं वह भी बनती है। बच्चों यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.